दोस्तों, आज के सेशन में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप ITR U कैसे फाइल कर सकते हैं, कौन सी वो कंडीशंस है जिन्हें फॉलो करके आप without any tax, without any liability अपना ITR U file कर सकते हैं लास्ट टू इयर्स का। सो, मैं आपको कुछ very very important basic concepts बताऊंगा सबसे पहले, और उसके बाद हम एक लाइव डेमो देखेंगे कि कैसे पूरी आईटीआर फाइल होगी। हम डिस्कस करेंगे कि कौन सी वो बेसिक एरर्स आती हैं आपके पास और उन्हें आप कैसे ठीक कर सकते हैं, और यह पूरा डेमो हम दिखाएंगे आपको return अपलोड होने तक का, यानी कि जब वह सक्सेसफुल अपलोड हो जाती है। हम स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को यहां पर समझ लेते हैं, क्योंकि विदाउट बेसिक कॉन्सेप्ट्स अगर आप फाइल करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा चीज़ों को समझने में और करने में। सो, सबसे पहली बात, कौन-कौन से वो व्यक्ति हैं जो ITR U file कर सकते हैं। सो बेसिकली ITR U को कोई भी व्यक्ति फाइल कर सकता है, एनी एसएससी, चाहे वो इंडिविजुअल हो, नॉन इंडिविजुअल हो, रेसिडेंट हो, नॉन रेसिडेंट हो। जनरली हमने देखा है कि वीज़ा अप्लाई करते वक्त आपको ज़रूरत पड़ती है पिछले तीन साल के आईटीआर की, या फिर लोन अप्लाई करते वक्त आपको ज़रूरत पड़ती है पिछले तीन साल के आईटीआर फाइल करने की, और किन्हीं कारणों से आपके पास जब ये आईटीआर नहीं होता है तो प्रोसेसिंग वगैरह में काफ़ी डिले हो जाती है। सो एटलीस्ट आप अपना ITR U nil return के तौर पर फाइल कर सकते हैं, जहां पर आपको किसी प्रकार की कोई penalty भी नहीं देनी पड़ेगी। तो सबसे पहली बात कि इसे कोई भी एसएससी फाइल कर सकता है। कितने बार फाइल कर सकते हैं? Only once in an assessment year, सिर्फ एक ही बार फाइल करेंगे, उसके बाद यह फाइल नहीं होगा। Up to when it can be filed? Up to 24 months from the end of the relevant assessment year. यदि आप असेसमेंट ईयर 2021 के लिए return फाइल करेंगे तो आप फाइल कर सकते हैं अप टू 31 मार्च 2023, और अगर 21-22 के लिए फाइल करेंगे तो 31 मार्च 2022 तक यह फाइल हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं time of payment of tax. Tax आपको अगर एप्लीकेबल है तो कब पे करना होगा? तो that is before filing ITR U, आपको पहले अपना टैक्स फाइल करना होगा और उसके बाद आप अपने return को फाइल कर पाएंगे। How much will it cost, इसके बारे में डिटेल डिस्कशन करेंगे। When it can not be filed, कौन से केसेस में नहीं फाइल की जा सकती, and in what scenarios it can be filed, वह भी हम अगली, अगली स्लाइड में डिस्कस करते हैं। बहुत सारे लोगों को यह कंफ्यूजन होती है कि, कि क्या जी हम अपना ITR U file करें, पुराने सालों के आईटीआर फाइल करें और अपना रिफंड जो लेना है वो ले, ले, ले सकते हैं। तो straight forward the answer is no, आप अपना रिफंड प्राप्त करने के लिए यह आईटीआर नहीं फाइल कर सकते, या फिर अपने लॉसेस को ज़्यादा दिखाने के लिए अपना आईटीआर नहीं फाइल कर सकते। तो हम बात करते हैं कि कौन से केसेस में इसे फाइल किया जा सकता है। तो सबसे पहला, return प्रीवियसली not file. अगर आपने पहले return फाइल नहीं की थी तो अभी आप इसे फाइल कर सकते हैं। इनकम नॉट रिपोर्टेड करेक्टली, पिछली बार किसी गलती से, किसी कारण से आपने अपनी इनकम सही से रिपोर्ट नहीं की है, अभी आप कर सकते हैं। Wrong heads of income chosen, सैलरीज में इनकम दिखानी थी, आपने अदर सोर्सेज में दिखा दी, गलती हो गई, इसे ठीक कर सकते हैं। Reduction of carried forward losses, loss आपने ज़्यादा क्लेम कर लिए थे, अब आप इसे रिड्यूस करना चाहते हैं, सो रिडक्शन किया जा सकता है। सेम वे में रिडक्शन ऑफ अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रीसिएशन, इसे आप कम कर सकते हैं। Reduction of tax credit under section 115 JB and 115 JC, यहाँ पर भी आप टैक्स क्रेडिट को कम कर सकते हैं। रॉन्ग रेट ऑफ taxes आपने पहले ले लिए थे, अभी आप करेक्ट वे में taxes के रेट्स कैलकुलेट करके इसे कंसिडर कर सकते हैं। अब समझते हैं ITR U लाने का मेन उद्देश्य क्या है। यदि आप मेन उद्देश्य, इसका मेन मकसद, मेन ऑब्जेक्टिव समझेंगे तो आप ऑटोमेटिकली समझ जाएंगे कि क्या आप उन केसेस में ITR file कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। देखिए, IT department का मेन मकसद है एडिशनल टैक्स रेवेन्यूज प्राप्त करना, additional income in the source of, in the way of taxes प्राप्त करना। यह income tax department का मेन ऑब्जेक्टिव है थ्रू ITR U। और एसएससी आपके लिए मेन ऑब्जेक्टिव, यदि मान लीजिए आपको लगता है कि आपने पिछले बार कम इनकम दिखाई है, तो अब आप उस इनकम पर taxes, penalty etcetera पे करके कंप्लीट इनकम को दिखा सकते हैं, ताकि आप फ्यूचर में किसी भी प्रकार के लिटिगेशन से बच सकें। सबसे इंपॉर्टेंट, अब कौन से केसेस में आपको ITR U नहीं फाइल करनी या फिर डिपार्टमेंट नहीं अलाउ करेगा। पहला केस है updated return is a return of loss, ऐसे return जहां पर आप लॉसेस दिखाना चाहते हैं या फिर आप अपनी टैक्स लाइबिलिटी को कम करना चाहते हैं। इसके अलावा यदि आप updated return file करके रिफंड का अमाउंट इंक्रीज करना चाहते हैं तो आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। इसके अलावा the search has been started, किसी भी प्रकार के सर्च एंड सीजर के प्रोसीजर आपके ऊपर स्टार्ट हो गए हैं, किसी प्रकार की कोई प्रोसीडिंग आपके ऊपर under prevention of money laundering act, black money, undisclosed foreign income and assets, in acts के तहत अगर प्रोसीडिंग्स आपके ऊपर चालू है तो आप डेफिनेटली ITR U file करके अब इसका बेनिफिट नहीं ले सकते। अब मेन मुद्दे की बात करते हैं कि जी कॉस्ट कितनी लगेगी। देखिए, कॉस्ट लगेगी अप टू 2.5 लैक्स अगर आप अपनी इनकम को दिखाते हैं पिछले दो सालों में, तो आपकी यहाँ पर कोई भी किसी प्रकार की costing in the form of late fees वगैरह नहीं है। यदि आपकी इनकम ढाई लाख से पाँच लाख के बीच है और आप असेसमेंट ईयर 2021 की यहाँ पर इनकम दिखाते हैं तो दस लाख दस हज़ार रुपये की फ़ीस, और इक्कीस बाईस की अगर दिखाते हैं तो पाँच हज़ार रुपये की फ़ीस। इसके अलावा यदि आप पाँच लाख से ऊपर की इनकम दिखाते हैं तो दस हज़ार रुपये की फ़ीस आपकी लगेगी असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस के लिए, और इक्कीस बाईस के लिए यह पाँच हज़ार की फ़ीस है। यहाँ पर मैं एक छोटा सा क्लैरिफिकेशन ज़रूर देना चाहूँगा आपको कि as per income tax act and the section two thirty four F, ये जो penalty यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये की ली जा रही है, यदि आपकी इनकम ढाई लाख से पाँच लाख के बीच है, यह एक्चुअली वन थाउजेंड होनी चाहिए अगर हम स्ट्रिक्टली लॉ के प्रोविजंस को देखते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो यूटिलिटी है वह यहाँ पर five thousand and ten thousand he consider कर रही है, तो अभी के लिए हमने यही penalty का अमाउंट फाइनलाइज किया है। बात करते हैं एडिशनल टैक्स देना पड़ेगा।
सभी केसेस में नहीं देना पड़ेगा। यदि आपके ऊपर टैक्स बनता है, आपकी इनकम इतनी है कि उस पर टैक्स बन रहा है, ओनली इन दैट केसेस आपको एडिशनल टैक्स देना पड़ेगा। अब देखते हैं जी कितना देना पड़ेगा। अगर आपने अपनी return फाइल की है within 12 months from the end of the relevant assessment year, तो आपको एडिशनल टैक्स देना पड़ेगा 25% of the tax plus interest amount. और यदि आपने return फाइल की है within 12 to 24 months from the end of the relevant assessment year, तो आपको एडिशनल टैक्स अमाउंट देना पड़ेगा 50% ऑफ टैक्स एंड इंटरेस्ट। अभी के सिनेरियो में, प्रेजेंट सिनेरियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ लाइव एग्जाम्पल्स जहां पे मैं आपको दिखाऊंगा कि without paying any additional tax और late fee अपनी return को कैसे फाइल कर सकते हैं। यदि बेसिकली आप स्टूडेंट हैं और आपको एक जनरल पर्पस के लिए अपनी ITR as a document requirement है, तो आप इसे कैसे प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ को समझेंगे। मैं आ गया हूँ income tax के portal पर और मुझे आना होगा डाउनलोड सेक्शन में। डाउनलोड्स में आने के बाद इसे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आप चूज़ कर लीजिए वह असेसमेंट ईयर जिसकी आपको return फाइल करनी है। तो हमें यहाँ पे फाइल करनी है 2021 की, मैंने इसे सिलेक्ट कर लिया है। 2021 में आने के बाद मैंने I T R 4 select किया और यहाँ से मैंने एक्सेल बेस्ड यूटिलिटी को मुझे यहाँ पर डाउनलोड करना है, तो इसे आप क्लिक करेंगे। इसे क्लिक करने के बाद ये डाउनलोड सेक्शंस में आ गई है और इसे मैं यहीं पर एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। देखिए एक्सट्रैक्ट हो गई है। अब मुझे यूटिलिटी ओपन करनी है। सबसे पहले इसे एनेबल एडिटिंग कर दें और इसके बाद इसे एनेबल कंटेंट कर दीजिए। इसके बाद इसे ओके कर दीजिए एंड दैट्स इट। इस यूटिलिटी में आपको जो इंपॉर्टेंट सेक्शंस फाइल फिल करने हैं, बेसिकली देखिए यहाँ पे जो ग्रीन सेक्शंस हैं, name, last name, PAN number, ये तो आप फिल कर ही देंगे, लेकिन कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट्स हैं जो आपको फिल करने हैं वो मैं आपको पहले बता देता हूँ और उसके बाद में बाकी की डिटेल्स को फिल करता हूँ। तो सबसे पहले फाइल्ड, अ, अंडर सेक्शन वाला जो टैब है, आप यहाँ पर आएंगे और यहाँ पे चूज़ करेंगे कि आप इसे कौन से सेक्शन में फाइल कर रहे हैं। तो हम फाइल कर रहे हैं one thirty nine eight A updated return, इसे आप सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे आप इसे सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पर देखिए पार्ट ए जनरल 139 8A भी आ गया है। और पार्ट ए जनरल 139 8A में कौन से वो इंपॉर्टेंट सेक्शंस है जिन्हें आपको बड़े ध्यान से फिल करना है, उन्हें देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है whether return previously filed for this assessment year, क्या पहले आपने फाइल की है? यदि आपने की है तो येस कीजिए, नहीं की है तो नो कर दीजिए। मेरा जो एस्टिमेट है आपने नहीं की होगी तभी आप अभी फाइल कर रहे हैं, तब इसे नो कर दीजिए। नो करने के बाद देखिए बहुत सारे सेक्शंस यहाँ पर ग्रे आउट हो गए हैं, यानी आपको फाइल फिल करने की ज़रूरत नहीं है। इन केस अगर आप इसे येस करेंगे तो आपको कुछ और एडिशनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देनी पड़ेगी। For example whether return previously filed for this assessment year, yes कर देते हैं तो उसके बाद if yes whether under section कौन से सेक्शन में फाइल की गई है, 139(1 में या फिर अदर में, तो इस टाइप से आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी देनी पड़ेगी, राइट। एक्नॉलेजमेंट नंबर वगैरह आपको यहाँ पर देना पड़ेगा और बाकी की इन्फॉर्मेशन भी अपडेट करनी पड़ेगी।
इस सिनेरियो में हम यहाँ पर नो कर देते हैं क्योंकि यह एसएससी अभी फर्स्ट टाइम ही अपने ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए return फाइल करेगा, तो हमने यहाँ पर नो सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन देखिए, Are you eligible for filing an updated return as per the conditions laid out in first, second and third proviso of section 139(8A? तो यहाँ पर आपको चूज करना है यस, जी हाँ, हम इन प्रोविजंस की return फाइल करने में एलिजिबल हैं तभी हम फाइल कर रहे हैं। इसके बाद reason for updating your return, क्या रीज़न है, यहाँ पर रीज़न को सिलेक्ट कर लीजिए। Return प्रीवियसली not filed मैं चूज़ कर रहा हूँ, आपके ऊपर जो भी केस हो वह आप चूज़ कर सकते हैं। तो return प्रीवियसली not filed. इसके बाद आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, are you filing the updated return during the period. अब देखिए यह return मैं फाइल कर रहा हूँ 2021 के लिए, तो इसका मतलब मुझे ऑलरेडी यहाँ पर जो टाइम लैप्स हो चुका है, 12 महीने तो ऑलरेडी लैप्स हो ही चुके हैं end of the relevant assessment year के बाद, तो मुझे चूज करना होगा between 24 to 12 to 24 months from the end of the relevant assessment year. यदि आप फाइल कर रहे हैं 21-22 के लिए तो आप फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज कर सकते हैं, लेकिन 2021 के लिए सेकंड वाला ऑप्शन ही चूज करना पड़ेगा। ये मैंने फिल कर दिया है। मैं समझता हूं कि जो बाकी की इंफॉर्मेशन है इससे आप ऑलरेडी वाकिफ़ हैं, आपको पता है बाकी इन्फॉर्मेशन कैसे फिल की जाती है। तो मैं फटाफट से बाकी की इन्फॉर्मेशन को फिल कर देता हूं और देखते हैं उसके बाद हम क्या-क्या स्टेप्स प्रोसीड करेंगे। जब आप पूरी इन्फॉर्मेशन को अपडेट कर देते हैं ग्रीन सेल्स में, so after filling the basic details, उसके बाद हम जो भी ग्रीन सेक्शंस में इंफॉर्मेशन आपको फिल करनी है उसे फिल कर दीजिए। और इस केस में हमारे पास हम इनकम दिखाएंगे 44 AD में, सो उसके लिए हम रिलेवेंट टैब्स में इंफॉर्मेशन फिल करेंगे। उसके बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पर आपकी जो इनकम है वो रिफ्लेक्ट करेगी। सेम वे में यदि आप I T R 1 file कर रहे हैं या फिर कोई और भी I T R file कर रहे हैं तो प्रोसेस आपका सेम ही रहेगा। जो इन्फॉर्मेशन एप्लीकेबल नहीं है इसे छोड़ दीजिए, ब्लैंक छोड़ दीजिए, अपने आप 0 0 यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरह से आपकी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाएगी। ये प्रोसेस होने के बाद आपको वैलिडेट पर क्लिक करना है और वैलिडेट पर क्लिक करने के बाद एक मैसेज आएगा आपके पास कि शीट ओके है या नहीं है। शीट ओके होने के बाद आप यहाँ से नेक्स्ट क्लिक करेंगे और नेक्स्ट टैब पर आ जाएंगे। क्योंकि हम I T R 4 file कर रहे हैं और हमें प्रिजम्पटिव taxation बेनिफिट्स लेने हैं और यहाँ पर अकॉर्डिंगली हम 44 AD में name of the business, business code and description को ऐड कर देंगे। तो देखिए कैसे किया जाता है ये। यहाँ से आप अपने name of business, business code select कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन अपडेट कर लीजिए और अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हमने अकाउंट पे चेक से कितना अमाउंट आया है हमारे पास, एनी अदर मोड यानी कि कैश से कितना अमाउंट आया है और उसके बाद उसका रिलेवेंट मिनिमम 6% आपको दिखाना होता है। अप टू 6% से अगर आप कम लेंगे तो यहाँ पर एरर आएगी। जो भी आपका एक्चुअल प्रॉफिट आ रहा है 6% से ज़्यादा तो आप डेफिनेटली ज़्यादा ले सकते हैं। आप यहाँ पर अपडेट कर दीजिए अमाउंट्स और आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सेक्शन जो है आपका फाइनेंशियल पर्टिकुलर्स, इस सेक्शन में आप अपनी ये सारी डिटेल्स फाइल कर देंगे। मैं फटाफट से इन्फॉर्मेशन को अपडेट कर देता हूँ। मैंने इन्फॉर्मेशन यहाँ पर पॉपुलेट कर दी है। आपको जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, जो मैंडेटरी इन्फॉर्मेशन है वह रहेगी आपकी sundry creditors, debtors, inventories and cash.
ये चार सेक्शंस मैंडेटरी हैं और बाकी के सेक्शंस यदि आपके पास इन्फॉर्मेशन है तो आप अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद आप सेम प्रोसेस कीजिए, शीट को वैलिडेट कर दीजिए। आप शीट को वैलिडेट करेंगे यहाँ से और जैसे ये ओके हो जाएगी आप नेक्स्ट पर आ जाएंगे। इस प्रकार से हमारे पास शीट इज़ ओके का मैसेज आ गया है। अब हम इसे ओके कर देंगे। नेक्स्ट पर प्रेस करके हम नेक्स्ट टैब पर आ गए हैं। अब देखिए यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन है तो आप अपडेट कर दीजिए। जो भी आपके यदि सैलरी से टीडीएस डिडक्ट हुआ है तो TAN number, name of the employer etcetera आपको अपडेट करना है, और अगर कुछ नहीं है तो इट्स ओके, आप वैलिडेट कर दीजिए, शीट इज़ ओके आ जाएगा, दैट इज़ इनफ। इसके बाद आप फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इस टैब में आपने जो भी एडवांस टैक्स या सेल्फ असेसमेंट टैक्स पे किया है उसे आप फिल कर देंगे और उसे वैलिडेट करेंगे। तो वैलिडेट के बाद शीट इज़ ओके, इसके बाद आप फिर से नेक्स्ट टैब पर आ जाइए। इसके बाद टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स की बात हो रही है। इन्फॉर्मेशन यदि आपके पास है, यह इन्फॉर्मेशन कहाँ दिखेगी आपको, ट्वेंटी सिक्स ए एस में भी रिफ्लेक्ट करेगी, और वैसे भी यदि आपके पास इन्फॉर्मेशन है तो आप इसे अपडेट कर दीजिए। इन द करंट केस हमारे पास नहीं है इन्फॉर्मेशन तो हम इसे सिंपली वैलिडेट कर देते हैं और नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट टैब में आने के बाद हम इस सेक्शन को भी अपडेट कर देंगे। मेजरली यहाँ पर आपको डिटेल लिखनी होगी, I, your name, son daughter of name. इसके बाद आप यहाँ पर अपडेट कर दीजिए प्लेस, यहाँ पर आप अपडेट करेंगे कैपेसिटी आपकी कि आप सेल्फ कर रहे हैं या रिप्रेजेंटेटिव कर रहे हैं। अगर आप खुद ही फाइल कर रहे हैं तो अपना सेल्फ कर दीजिए, और इसके बाद आप इसे प्लेस अपडेट करके फिर से वैलिडेट वाले सेक्शन पर आके इसे वैलिडेट कर देंगे। प्लीज़ इंश्योर करें कि आपको यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट डिटेल भी ऐड करना होगा, I F S C code and bank name and account number से फटाफट से हम अपडेट कर देते हैं। इस प्रकार से हमारे पास वेरिफिकेशन ओके हो गया है, इसे ओके कर दीजिए और अब नेक्स्ट शीट पर आ जाइए। नेक्स्ट शीट में आपकी part B annual total income है। यहाँ पे देखिए आपकी इनकम आ रही है। इन डिटेल्स को एक बार आप वेरीफाई कर लीजिए और उसके बाद आप इसे वैलिडेट कर लीजिए। देखिए यह इनकम यहाँ पर चार तीस आ गई है, यहाँ पर यह इनकम टू लाख थर्टी आनी चाहिए एज पर माई कैलकुलेशन। तो मैं वापस आ जाता हूँ बीपी सेक्शन पे और इस इन्फॉर्मेशन को मैं यहाँ पर ठीक कर देता हूँ। Six percent of the above amount twelve lakh twenty six thousand कितना आएगा और यहाँ पर मेरा एट परसेंट ये कितना अमाउंट आएगा, इसे मैं अपडेट करता हूँ। ओके, इसे ठीक कर दिया गया है। मेरी टोटल इनकम यहाँ पर टू लाख थर्टी थाउजेंड है, which is less than two lakh fifty. इसका मतलब यहाँ पर किसी प्रकार की कोई पेनल्टी, कोई late fee नहीं लगनी चाहिए। अब पूरा प्रोसेस हम देखेंगे कि क्या लग रहा है, प्रैक्टिकली देखते हैं इसको। फिर से मैं पार्ट बी ए टी आई पर आ गया हूँ। ये देखिए टू लाख थर्टी मेरा यहाँ पे आ गया है। मैं इसे वैलिडेट कर देता हूँ। मैसेज आया है कि sheet part B A T I is okay, ठीक है। सारी शीट्स हमने वन बाय वन फिल कर दी है। जो भी इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड थी return फाइलिंग करने के लिए वह भी हमने फाइल कर दी है और उसके बाद हम इस return को फाइनलाइज करने के अगले कदम की तरफ बढ़ रहे हैं। हमें क्लिक करना होगा कैलकुलेट टैक्स के ऊपर और कैलकुलेट टैक्स पर हम क्लिक करते हैं। देखिए हमें पहली एरर आ गई है, please select an option from the drop down in sheet eighty D. Eighty D में हमने कोई ऑप्शन सेलेक्ट नहीं किया था, इसे पहले ठीक कर देंगे। कैसे करते हैं देखते हैं। यहाँ पर मैं आया और यहाँ पर इसमें मैंने नॉट क्लेमिंग फॉर सेल्फ डाल दिया है और यहाँ पर भी मैंने इसे नॉट क्लेमिंग फॉर पेरेंट्स डाल दिया है। अभी सारे ब्लैकआउट हो गए हैं, इसे आप वैलिडेट कर दीजिए। शीट ओके हो गई है। अब मैं वापस जाके कैलकुलेट टैक्स पर क्लिक करूंगा। कैलकुलेट टैक्स आपको मिलेगा इनकम डिटेल्स पर। ओके, कैलकुलेट टैक्स पर क्लिक करने के बाद आप स्क्रॉल डाउन करेंगे इनकम डिटेल्स वाली शीट पर ही, और आप स्क्रॉल डाउन करके देखते हैं कि आपकी टोटल इनकम यहाँ पर टू लाख थर्टी रिफ्लेक्ट कर रही है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर क्या-क्या कंपोनेंट्स मेरे पास दिखाई दे रहे हैं। देखिए, interest under section two, two thirty four A B C, यहाँ पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। इसके अलावा कोई मेरे पास फीस भी नहीं है। टोटल फी, penalty, इंटरेस्ट वगैरह भी ज़ीरो है। यानी कि यहाँ पर किसी प्रकार का कोई भी इंटरेस्ट, penalty, taxes नहीं लग रहे हैं। दो लाख तीस हज़ार की इनकम जो कि हमारी हमने दिखाई है। तो चलिए इसे फाइनलाइज करते हैं। नेक्स्ट स्टेप होगा आपका, आप फिर से फेस पर आ जाइए और यहाँ पर जनरेट एक्सएमएल पर क्लिक कर दीजिए। इस तरह से आपके पास मैसेज आएगा, please verify the TDS statement is submitted for the complete financial year. आप इसे ओके कर दीजिए। यहाँ पर सेव एक्सएमएल पर मैंने क्लिक किया और एक फाइल मेरी सेव हो जाएगी। जहाँ पर भी मैंने एक्सेल फाइल सेव की थी वहीं पे एक्सएमएल भी सेव हो जाएगी। तो अब बढ़ते हैं income tax portal पर और देखते हैं कि कैसे हम इस रिपोर्ट को अपलोड करेंगे। मैं पोर्टल पर आ गया हूँ, मैंने लॉग इन कर लिया है और उसके बाद मैं आऊँगा e file income tax return, file income tax return पर। यहाँ पर आप अपना असेसमेंट ईयर चूज़ करेंगे, जो आपका एक्चुअल असेसमेंट ईयर है। हमारे केस में 2021 असेसमेंट ईयर है, मैं उसे चूज़ कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पर ऑप्शन चूज़ किया है, देखिए 2021 updated return, आपको अकॉर्डिंगली यह ऑप्शन ही चूज़ करना है। आर यू ऑडिटेड नो करना है। सिलेक्ट ITR टाइप, हमने यहाँ पे ITR 4 को सिलेक्ट कर लिया है। देखिए ITR 1 है या 2 है, जो भी आपकी एप्लीकेबल ITR है आप उसे चूज़ कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। दोस्तों हम कंप्लीट प्रोसेस देख रहे हैं। दोस्तों लगातार हम यूट्यूब पर मुश्किल और कॉम्प्लेक्स जैसे दिखने वाली इन्फॉर्मेशन को सिंप्लीफाई कर रहे हैं। सो यदि आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो इसे लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अब मैं अटैच फाइल पर क्लिक करूंगा और जहां भी मेरी फाइल यह सेव्ड है उसे ब्राउज़ कर लूँगा। यह देखिए एक मैसेज आया है हमारे पास कि before uploading the return data आप इंश्योर कर लीजिए कि आपने सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर करेक्ट डाली है, क्योंकि एक बार आप return को अपलोड कर देते हैं तो मॉडिफिकेशन पॉसिबल नहीं हो पाएगी। तो इस चेकबॉक्स को आप ओके कर लीजिए और कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। दोस्तों आपकी जो एक्सएमएल है वह वहीं जाके सेव हो जाती है जहां पर आपकी एक्सेल यूटिलिटी रहती है। तो ये देखिए एक्सएमएल फाइल यहाँ पर सेव हो गई, इस प्रकार से यह दिखाई देती है। आप इसका सिंबल नोट डाउन कर लीजिए और अब मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। इस प्रकार से देखिए यह इन्फॉर्मेशन आपकी अपलोड हो गई है, वैलिडेशन सक्सेसफुल का मैसेज आ गया है। मैं देखता हूँ कि बहुत लोगों को यहाँ पर एरर्स आती हैं और कई सारे यूट्यूब चैनल्स पर जो वीडियोज़ है वहाँ पर भी इस स्टेप तक नहीं दिखाया जाता है क्योंकि नंबर ऑफ़ एरर्स आती हैं। यदि आप स्टेप बाय स्टेप इन्हीं तरीक़ों से करते हैं जिस तरह से मैंने आपको दिखाया है, हर टैब में किस प्रकार से इन्फॉर्मेशन अपडेट करनी है, तो I am sure कि आपको किसी प्रकार की कोई भी एरर नहीं आएगी। इसके बाद आप प्रोसीड टू वेरिफिकेशन कर दीजिए। आपको वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पर जो ऑप्शन दिया जाएगा वह वाया आधार ओटीपी दिया जाएगा, तो आप इसे कंटिन्यू कर दीजिए।
यहाँ पर मैं चाहूँगा कि I would like to verify OTP। आप फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद इसे कंटिन्यू कर दीजिए। Okay, I agree and generate Aadhaar OTP। चलिए यहाँ मैंने ओटीपी भी एंटर कर दिया, मैं इसे वैलिडेट कर देता हूँ। फाइल होने के बाद आपको मैसेज आ जाएगा, आप इसे रिसीट को डाउनलोड कर लीजिए अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए, जिसे मैंने डाउनलोड कर लिया है। और स्टिल आपकी यदि कोई क्वेरी है, कोई सवाल है, तो हम डेफिनेटली उस पर आपकी हेल्प कर सकते हैं। आप कमेंट सेक्शन में इसे ज़रूर पूछिए, हम एट दी अर्लीस्ट कोशिश करेंगे कि आपके क्वेश्चंस को आंसर कर पाएँ। इसके अलावा यदि आपकी इनकम यदि ढाई लाख से कम पड़ती है और आपने किसी कारण से भी अपनी आईटीआर फाइल नहीं की है, जनरली स्टूडेंट्स हैं या फिर हाउस वाइफ्स हैं या फिर कुछ ऐसे इनकम लेवल में आप फॉल करते हैं, तो इट इज़ हाईली रिकमेंडेड कि आप अपनी आईटीआर को फाइल कर लीजिए, क्योंकि ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो आपको किसी न किसी पर्पज़ के लिए फ्यूचर में रिक्वायरमेंट हो सकती है। I hope this video was helpful. Thank you so much for watching and जय हिंद।